आज हम लोग अध्याय दो, जन्तुओं मे पोषण का प्रश्न उत्तर अभ्यास करेंगे, ठीक है? तो इसका पहला प्रश्न है बच्चों, खाली स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो ए है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो वह कौन कौन सी ग्रंथि है बच्चों? यकृत। तो मैंने यहाँ प्रश्न को लिखा हुआ है, आप लोग इसको कर लीजिए, पूरा लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए, अध्याय दो, जन्तुओं मे पोषण। पहला प्रश्न, खाली स्थान की पूर्ति कीजिए। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है। आप इसे नोट कर लीजिए, यकृत है। बी, मनुष्य में भोजन का पाचन मुख गुहिका में शुरू होकर बड़ी आंत में पूरा होता है। सी, मनुष्य आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं पाचक रस का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करता है। ठीक है, तो तीसरा सी का क्या है? पाचक रस। डी, मनुष्य में पोषण के मुख्य चरण क्या है? मुख गुहिका, भोजन नली, आमाशय, छोटी आंत और बड़ी आंत है। ई है, अमीबा को अपने भोजन के पादाब की सहायता से ग्रहण करता है। ठीक है, अमीबा पादाब की सहायता से भोजन ग्रहण करता है। तो ये पहला प्रश्न हुआ आपका। दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न हम किताब में करेंगे। सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। कुतरने में सहायता करने वाला दांत, तो ए का कौन सा कुतरने के लिए कौन सा दांत है बच्चों? कृंतक। कौन सा है? कृंतक। बी, लार मन स्टार्च को बदलता है, कौन सा होगा बच्चों? ग्लूकोज। तो दूसरा ग्लूकोज। सी, पित्त रस का स्राव होता है, किसमें होता है बच्चों? यकृत में। ठीक है, वसा का पूर्ण रूपेण पाचन होता है, किसमें होता है? छोटी आंत में। वसा का पूर्ण रूपेण पाचन किसमें होता है? छोटी आंत में। जल का अवशोषण मुख्यतः होता है किसमें? तो ई का क्या हो जाएगा? बड़ी आंत में। जल का किसमें होता है अवशोषण? बड़ी आंत में। तीसरा प्रश्न है, सत्य और असत्य कथनों को चिन्हित कीजिए। आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्राव होता है, ये सही है, ठीक है, सत्य है, या इसको आप लिख सकते हैं सत्य की। पित्त रस से प्रोटीन का पाचन होता है? नहीं, पित्त रस से प्रोटीन का पाचन नहीं होता है बच्चों, पित्त रस से वसा का पाचन होता है। किसका पाचन होता है? वसा का पाचन। अब सी है, यहाँ पे तीसरा है, प्रोटीन का पाचन मुख से आरंभ हो जाता है? नहीं, गलत, ठीक है। जुगाली करने वाले निगली हुई घास को पुनः अपने मुँह में लाकर धीरे धीरे चबाते हैं तो यह सही है, ठीक है। छोटी आंत में श्लेष्मक स्रावित होता है, ये गलत है। छोटी आंत में नहीं होता है, जबकि आमाशय में होता है। अब है हमारा कॉलम ए सी के कॉलम मिलान में कॉलम बी को मिलान करना है, ठीक है। तो लार जो है बच्चों, वो लार ग्रंथि है, लार लार ग्रंथि है, ठीक है। पित्तरस जो है वह पित्ताशय से निकलता है, ठीक है। वसा वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल, प्रोटीन, अमीनो अम्ल, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट क्या है? एक तरह का शर्करा है, ठीक है। अब पांचवा प्रश्न है आपका, आहार नाल के किन भागों द्वारा ये कार्य होता है? तो भोजन का चबाना किससे होता है बच्चों? मुख से। और उसमें किसमें, किससे चबाते हैं हम लोग? दांत से, ठीक है। जीवाणु नष्ट होना, जीवाणु नष्ट होना, तो ये हो जाएगा बच्चों आपका जीवाणु किसमें नष्ट होता है? आमाशय में नष्ट होता है। उपयोगी पदार्थों का अवशोषण, तो उपयोगी पदार्थों का अवशोषण जो है बच्चों, सारे प्रश्न जो है वह किताब में ही रहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है भोजन से जल कुछ लवणों का अवशोषण होता है, ठीक है। तो छोटी आंत में जो है, यहाँ भी देखिए दिया हुआ है आपका सारा, माने पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत की आंतरिक भित्ति से होता है। अब शोषण किसमें होता है? छोटी आंत में। तो जितने भी प्रश्न होते हैं बच्चों वो किताब में ही से ही होते हैं। तो उपयोगी अर्थों का प्रशोषण किससे होता है बच्चों? हमारा छोटी आंत से। मल का निकास मलाशय, मल का निकास मलाशय, ठीक है। अब है आपका ये छठा प्रश्न, मानव शरीर में पाया जाने वाला कठोरतम पदार्थ, तो कौन सा कठोरतम पदार्थ है बच्चों? इनेमल है, जो दांत का ऊपरी परत होता है, ठीक है। पचे भोजन का अवशोषण करने वाली उंगली जैसी संरचना क्या कहते हैं? दीर्घ रोम। क्या कहते हैं उसे बच्चों? दीर्घ रोम, या इसे हम रसा गुल भी कह सकते हैं। घास खाने वाले जंतु में सेलुलोज पाचन का स्थान जो है वो अंधनाल में होता है। किसमें होता है बच्चों? अंधनाल, ठीक है। अमीबा में भोजन पाचन का स्थान जो होता है, भोजन कहाँ पचता है? उसमें खाददानी, खाददानी में उसका भोजन पचता है अमीबा का। भोजन के अवयवों से उपयोगी पदार्थ संश्लेषण की प्रक्रिया जो होती है वो किसमें होती है? छोटी आंत में। किसमें होती है बच्चों? छोटी आंत में, ठीक है।
हाँ, अब है देखिए यहाँ प्रश्न आपका कारण बताइए। तो इसमें प्रश्न है और उत्तर लिखना है। सात का ए बी सी आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है? तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है सारे प्रश्न, ये देखिए, और आप इसको नोट कर लीजिएगा अपने कॉपी में। ए है सात का, मनुष्य में सेलुलोज का पाचन नहीं होता है, इसका कारण बताइए। तो उत्तर है, घास खाने वाले जंतुओं के शरीर में छोटी तथा बड़ी आंत के बीच एक थैलीनुमा संरचना होती जिसे अंधनाल कहते हैं। इस अंधनाल में जीवाणु पाए जाते हैं जिसकी सहायता से सेलुलोज का पाचन होता है। मनुष्य में अन्ननाल बहुत छोटी होती है और जीवाणु अनुपस्थित रहते हैं, अतः मनुष्य में सेलुलोज का पाचन नहीं होता है। दूसरा प्रश्न है, अमीबा की खाद्यदानी में भोजन का पाचन होता है, कारण बताइए। अमीबा की खाद्यदानी में ही पाचक रसों का स्राव होता है जो खाद्य पदार्थों पर क्रिया कर उन्हें सरल पदार्थों में बदल देते हैं। इस प्रकार पचा हुआ भोजन धीरे धीरे अवशोषित हो जाता है। बिना पचा हुआ पदार्थ खाद्यदानी से होकर कोशिका द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, सी है, वायु नली तथा भोजन नली का संबंध ग्रसनी से है, फिर भी भोजन वायु नली में नहीं जाता है। श्वास नली के ऊपर एक मांसल संरचना होती है जिसे एपिग्लोटिस कहते हैं। ठीक है, यह वाल्व का काम करती है। जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो यह श्वास नली को ढक देती है तथा भोजन भोजन नली में चला जाता है। आठवां प्रश्न है बच्चों आपका, छोटी आंत में किन ग्रंथियों के स्राव होते हैं, पाचन में उनकी क्या भूमिका है? तो उत्तर है, छोटी आंत में यकृत से पित्तरस स्राव होता है जो पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। छोटी आंत में अग्नाशय से अग्नाशयिक रस स्राव होता है जो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा पर क्रिया कर उन्हें सरल रूपों में बदल देता है। छोटी आंत की दीवारों से आंत रस स्राव होता है और आंशिक रूप से पचे हुए भोजन पर क्रिया कर उसे पूर्ण रूप से पचा देता है। नौवां प्रश्न है आपका, अमीबा में पोषण की प्रक्रिया मानव से भिन्न है कैसे? ठीक है, मनुष्य भोजन को मुख से ग्रहण करता है जबकि अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण पादाप की सहायता से होता है। मनुष्य में पाचन तंत्र होता है जहां भोजन का पाचन होता है, जबकि अमीबा में भोजन का पाचन खाद्यदानी में होता है। लास्ट दसवां प्रश्न है आपका, मनुष्य में पाए जाने वाले दांत तथा उनके कार्यों को लिखें। ठीक है, मनुष्य में पाए जाने वाले दांत तथा उसका कार्य इस प्रकार हैं। कृंतक, जिसे हम इंसीजर कहते हैं, काटने का कार्य। दूसरा रदनक, कैनिन्स, फाड़ने का कार्य।
और तीसरा है आपका अग्रचवर्णक प्रीमोलर, पीसने और चबाने का कार्य, और चवर्णक, पीसने और चबाने का कार्य, इसे प्रीमोलर, इसे मोलर। तो ये आपका आज का पूरा ये अध्याय दो का पूरा प्रश्न उत्तर का अभ्यास हो गया। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा और इसे लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपनों दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करिएगा। Thank you.